दोस्तों, जैसा कि इस विषय पे हम पहले भी बात कर चुके हैं, आज फिर बात करने जा रहे हैं। जैसा कि हम जानते हैं, Sushant Singh Rajput का जो मर्डर हुआ है, जो मृत्यु हुई है, उसमें बहुत से लोग लिप्त हैं, प्रभावशाली लोग लिप्त हैं। एक पार्टी हुई थी तेरह की रात को, सभी को ध्यान है, चौदह जून को जब सुशांत की मृत्यु होती है तब एक न्यूज आती है कि पार्टी की गई थी रात को। Sushant Singh Rajput ने एक पार्टी की थी जिसमें कुछ खास लोग उपस्थित थे, कम उनके खास दोस्त। लेकिन उसके बाद कभी भी वो लिस्ट बाहर नहीं आती कि पार्टी में वो लोग कौन थे, और ये बात एकदम ठंडे बस्ते में चली जाती है। ये समझना ही गंभीर है कि सुशांत की नेक्स्ट डे मृत्यु हो जाती है और रात को पार्टी होती है और जिसमें कौन लोग थे ये पता ही नहीं लगता कभी। अब Anil Parab जो शिवसेना के ही मंत्री हैं, इन्होंने ट्वीट किया था कि एक Sushant Singh Rajput की जो मृत्यु हुई है, एक रात पहले तेरह को पार्टी हुई, उसमें कुछ लोग उपस्थित थे। इसके ऊपर वो सवाल करते हैं कि लॉकडाउन में ये सारी चीजें हुई, ठीक है। ये गंभीर है समझना इस चीज को कि एक शिवसेना का मंत्री ही ये सवाल कर रहा है कि कैसे एक पार्टी हो गई, और यहां पे टाइम्स नाउ भी एक ट्वीट करता है कि तेरह जून को रात को जो पार्टी हुई थी सुशांत के अपार्टमेंट पे, जहां पे नेक्स्ट डे उनका शरीर मिलता है मृत, तो वो लोग कौन थे, इसके ऊपर बात हो रही है। लेकिन यहां पे ना पुलिस तेरह की रात की पार्टी के ऊपर जाती है और यहां पे टाइम्स नाउ अपना ट्वीट डिलीट कर देता है। यही इस चीज को पूरा का पूरा क्लियर स्पेसिफाई कर देता है कि Sushant Singh Rajput का मर्डर है और आज जो लोग कह रहे हैं कोई साजिश नहीं है, तो ना ही वो ट्वीट डिलीट होना चाहिए था। एक मीडिया का, एक मीडिया ने रिपोर्ट करा है, वो ट्वीट डिलीट कर देता है। एक मंत्री का ट्वीट है जिसपे वो कह रहा है तेरह की रात को पार्टी हुई है और इस चीज को नजरअंदाज कर दिया जाता है। एक वेरीफाइड Twitter अकाउंट शिवसेना का, जिनकी सरकार है, अगर वो ये बात कर रहे हैं, यहां पे नजरअंदाज, यहां पे ट्वीट्स डिलीट। और ये तो हम अभी तक देखते ही आए हैं कि Sushant Singh Rajput की मृत्यु में कितनी बड़ी साजिश रची गई है और आज ये केस कहां से कहां आ चुका है। आज महाराष्ट्र की स्थिति कितनी बिगड़ बिगड़ चुकी है। हर मर्डर को ये सुसाइड प्रूफ कर देते हैं, हर मर्डर को। तो इसमें ये बहुत समझने वाली स्थिति, मतलब बहुत सीरियस है दोस्तों कि हमें इस चीज को समझना पड़ेगा कि आज अगर हम जागे नहीं और सत्य की राह पे नहीं चले और सच नहीं बोले तो क्या करेंगे, ये हमें बेच खाएंगे। जी हाँ, ये राजनीति में बैठे हुए लोग हमें बेच खाएंगे, मूर्ख बना रहे हैं। आपके सामने मर्डर कर देते हैं, उसको सुसाइड बता देते हैं और आप एक आम व्यक्ति मूर्ख बन जाते हैं, सोचता है ठीक है हुआ होगा सुसाइड। नहीं, ये साजिश है। सौ सौ करोड़ की फिरौतियां मांगते हैं लोग बैठ के, किसी की भी जान लेना ये सोचते हैं इनके बाएं हाथ का खेल है और हम भैया इनको होने देते हैं। नहीं, अब समय आ चुका है हमारे जगने का, हमारी वोट की पावर दिखाने का। इस बार हम मूर्ख नहीं बनेंगे, इस बार हम इन्हें करारा जवाब देंगे और जो कातिल हैं वो जेल में सड़ेंगे। तो अब यहां पे आप ये क्लियर समझ लो, इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा फैला दो। जो आज कहते हैं कि तेरह की रात को पार्टी नहीं हुई थी, पार्टी हुई थी। हम सवाल पूछते उस मंत्री से जो ट्वीट कर रहे हैं तो आखिर वो जवाब दे कि क्या जानकारी थी उनके पास, क्या इंटेल थी अंदर की जिसके कारण उन्होंने ये ट्वीट किया, क्योंकि अनावश्यक तो कोई व्यक्ति ट्वीट नहीं करेगा ना। रात को ऐसा तो है नहीं कि कोई भूत प्रेत चढ़ गया जो एकदम से आके ट्वीट कर दिया इन्होंने, नहीं। तो यानी कि ये कुछ जानते हैं जिसको छुपा रहे हैं। टाइम्स नाउ कुछ जानता है, इनको कहलवा के ट्वीट डिलीट करवाया गया। तेरह की वो पार्टी जो आज तक पब्लिक में नहीं आई, ये सबसे बड़ा सवाल है। उसमें कौन सा वो प्रभावशाली व्यक्ति है जिसके नाम को दबाया छुपाया जा रहा है। और अब तो बहुत क्लियर होता जा रहा है, बहुत ही ज्यादा क्लियर। जिस तरह से मनसुख हिरेन की मृत्यु के बाद समझ में आया कितने गिरे हुए हैं ये, तो अब आप समझ जाओ कि सुशांत के केस में तो क्या क्या किया इन्होंने, समझ रहे हो ना, रिलेट कर लो, अब रिलेटेबल है अब सारी चीजें। अब आपके सामने जो पहेली बनी हुई थी ना, जो बोल रहे थे मुंबई पुलिस नहीं, महाराष्ट्र सरकार नहीं, बदनाम कर रहे हैं, ये पहेली सुलझ गई है उन लोगों के लिए। और अभी भी मूर्खों जैसे बोल रहे हैं कि नहीं ये ठीक है, तो I am sorry, फिर तो क्या बोलूं आपको, तो भैया चले जाना चाहिए दूसरा प्लेनेट पे, यहाँ पे रहने का ही अधिकार नहीं है, यही कहना चाहूंगा मैं तो। बाकी इस वीडियो में इतना ही है। इस वीडियो को शेयर करो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक, जिससे जानकारी फैले, ठीक है, कि सुशांत का सुसाइड नहीं मर्डर है। तेरह की रात को पार्टी की गई है जिसमें बड़े बड़े प्रभावशाली लोग हैं जिनका नाम दबाया छुपाया जा रहा है और आम पब्लिक की नज़रों में ना आ सके, इससे उन्हें भ्रमित किया जा रहा है सही जानकारी को। इस वीडियो में इतना ही है। आप मेरे को Facebook, Twitter, इंस्टा पे फॉलो कर सकते हैं, जो मेरा यूज़र नेम है आपको साइड में दिख जाएगा। जय हिंद।